प्यारे बच्चों, इस बार एनटीए ने नीट के क्वेश्चन पेपर में थोड़ा सा बदलाव किया है और वो बदलाव ये है कि हर एक सब्जेक्ट को दो पार्ट में डिवाइड किया है। मतलब जैसे हम फिजिक्स की बात करें तो इसमें सेक्शन ए में 35 क्वेश्चंस आएंगे, एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का होगा, तो ये टोटल आपका वेटेज हो जाएगा 140 का, यानी कि ये 35 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने ही हैं। इसके बाद सेक्शन बी में 15 क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन फोर मार्क्स का होगा, तो इसमें आपको 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, 5 क्वेश्चन आप छोड़ सकते हैं। 15 में से 10 क्वेश्चन अपने चॉइस के आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, तो इसमें 10 क्वेश्चन के करेंगे तो 40 का वेटेज हो जाएगा। तो इस प्रकार से पेपर जो फिजिक्स का है वो 180 मार्क्स का पहले की तरह ही हो जाएगा और इसमें जो क्वेश्चंस होंगे वो 45 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं। टोटल 50 क्वेश्चन आएंगे हर एक सब्जेक्ट में, तो आपको 45 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, 5 क्वेश्चन आप अपने चॉइस के मुताबिक इसमें छोड़ सकते हैं। ऐसे ही केमिस्ट्री का है, सेक्शन ए में 35 क्वेश्चन हैं, ये आपको पूरे अटेम्प्ट करने हैं, 140 का ये वेटेज हो जाएगा। इसके बाद सेक्शन बी में 15 क्वेश्चन हैं, इसमें आपको 10 क्वेश्चन करने हैं, यानी कि 40 का वेटेज हो जाएगा। इसी प्रकार से केमिस्ट्री का भी 180 का पेपर रह जाएगा। टोटल क्वेश्चन आपके 50 आएंगे, 5 क्वेश्चन आप छोड़ देंगे तो 45 का आपका ये पेपर बन जाएगा। इसके बाद बॉटनी और जूलॉजी में भी सेम ऐसा ही है, 35 के आपको जो क्वेश्चन है वो अटेम्प्ट करने हैं और जो सेक्शन बी से हैं वो 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। तो इस प्रकार से ये चारों सब्जेक्ट से इन चारों सब्जेक्ट को दो पार्ट में डिवाइड किया है, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन ए के 35 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, सेक्शन बी से 15 में से ओनली 10 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। तो ये वेटेज पहले की तरह ही हो जाएगा, यानी कि पेपर 720 का बन जाएगा और आपके जो टोटल क्वेश्चन आएंगे वो 180 के क्वेश्चन आएंगे और इसमें आपका 3 आवर्स का पेपर होगा, यानी कि 180 मिनट्स का ये पेपर होगा। तो सब कुछ सेम पहले जैसा ही है, इस बार सेक्शन वाइज किया है। बाकी इसमें इस प्रकार की कोई कंडीशन नहीं है कि आपको फिजिक्स में इतने मार्क्स चाहिए, केमिस्ट्री में इतनी नेसेसरी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, सब कुछ सेम है। बस आपको ये एक ऑप्शन दिया गया है कि आप सेक्शन बी से 15 क्वेश्चन की बजाय आप 10 क्वेश्चन अपने चॉइस के मुताबिक अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो ये एक पेपर में थोड़ा सा चेंजिंग था जो मैंने आपको समझा दिया है। बाकी अपडेट मैं आपको समय समय पर देता रहूँगा, जो भी इसमें कोई चेंजिंग होगी तो मैं आपको बता दूंगा। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।